हे माँ मरियम हमारी सहायनी तूने सबके दुख दर्द को जानी।
क्रिस्त में प्यारे भाई और बहनों, आप सबको जय यीशु। पवित्र माँ मरियम के जन्मदिन की तैयारी के तीसरे दिन में हम आज प्रवेश कर रहे हैं। कल हम पवित्र माँ मरियम के विश्वासमय जीवन के बारे में मनन चिंतन करने के लिए हमने कोशिश किया था। आज विशेष रूप से हम पवित्र माँ मरियम के जीवन के आज्ञाकारिता के ऊपर मनन चिंतन करने के लिए कोशिश करेंगे। संत लूकस का समाचार अध्याय एक पद संख्या अड़तीस में हम इस प्रकार देखते हैं। पवित्र माँ मरियम कहती हैं, देख मैं प्रभु की दासी हूं, तेरा कथन मुझमें पूरा हो जाए। जब गब्रियल देवदूत पवित्र माँ मरियम से अपने सुसंदेश का खबर उन्हें सुनाया, तब पवित्र माँ मरियम पवित्र वचन के ऊपर आज्ञाकारी बनकर इस ईश्वर की योजना पर सहमत हो गई। कृष्ण में प्यारे भाई और बहनों, हम अपने आध्यात्मिक जीवन की ओर मनन चिंतन करने के लिए कोशिश करें। हम किस प्रकार प्रभु ईश्वर से आज्ञाकारी बनकर हम अपना जीवन जीते हैं, किस प्रकार हम अपना आध्यात्मिक जीवन में आज्ञाकारिक आज्ञाकारिता को महत्व देखते हुए आगे बढ़ते हैं। क्या ईश्वर की योजनाओं पर पूरा का पूरा सहमत देते हुए, ईश्वर की योजनाओं को हाँ कहते हुए क्या हम अपने आध्यात्मिक जीवन जीवन जीने के लिए कोशिश करते हैं या नहीं। पवित्र माँ मरियम को यह ठीक मालूम थी, मालूम था कि अगर वह इस संदेश के ऊपर हाँ कहे तो उनके जीवन में मुसीबतें आ जाएगी, कठिनाइयां आ जाएगी। फिर भी वह आज्ञाकारी बनकर वो ईश्वर का वचन को अपने जी, अपने जीवन में स्वीकार किया, ईश्वरीय वचन को मान लिया। वह विश्वास के रूप में वह ईश्वरीय वचन को अपने जीवन में स्वीकार करते हुए आज्ञाकारी बनकर ईसा मसीह का मां बनी। कृष्ण प्यारे भाई और बहनों, हम अपने आध्यात्मिक जीवन की ओर परख कर देखने के लिए कोशिश करें, किस प्रकार ईश वचन पर जीने के लिए, ईश वचन के अनुसार जीने के लिए हम कोशिश करते हैं।
अगर हमें ईश्वरीय योजनाओं पर चलने के लिए कुछ दिक्कत या कठिनाइयाँ आ जाती हैं या सफल करने में हमें दिक्कत हो जाते हैं, तो हमें पवित्र माँ मरियम की मध्यस्थता मांगना है। पवित्र माँ मरियम हमेशा हमारी सहायता और मध्यस्थता करती रहेगी। आमीन।